बजेट में हम डिजिटल एग्रिकल्चर इंट्रास्ट्रेक्टर के एक बहुत बड़ी योजना लेकर आये हैं आज दुनिया इंटरनेशनल मिलेट येर मना रही है भारप में मिलेट्स के अनेक प्रकार है अनेक नाम है आज जब मिलेट्स गर-गर में पहुंच रहा है पुरी दुनिया में पपिलर हो रहा है तो उसका सरवादिक लाव भारत के छोटे किसानों के नसीग में है और इसलिए आवशक है एक नए तरीके उसको आगे ले जाए जाए इसकी एक नई पहचान विशेश पहचान आवशक है इसलिए अब इस सुपर फूर को स्री अन्न की नई पहचान दी गई है उसके प्रोच्षान के लिए भी अनेक भी दियोजनाएं बनाए गई है श्री अन्न को दी गई प्राफिक्ता से देश के छोटे किसादों हमारे आदिवाजी भाईवें जो किसानी कर रहे हैं उनको आर्थिक संबल मिलेगा और देश वाचियों को एक स्वस्त जीवन मिलेगा साथियों ये बजेट सस्टेनेबल फीचर के लिए ग्रीन ग्रोथ, ग्रीन एकोनोमी, ग्रीन एनर्जी, ग्रीन इंफ्रासेक्टर और ग्रीन जॉब्स को एक अभूत पूर्व विस्तार देगा बजेट में हमने टेक्नोलोजी और न्यू एकोनोमी पर बहुत अधिक बल दिया है एस्पिरेश्टल भारत, आज, रोड, रेल, मेट्रो, पॉर्ड, वोटरवेज, हर खेत्र में आधूनिक इंफ्रासेक्टर चाहता है नेक्स जनरेशन इंफ्रासेक्टर चाहिए दो हजार की चौदा की तुलना में इंफ्रासेक्टर में निवेश्ट पर चार सो परसंड से जादा के वृद्धी की गई है इस बार इंफ्रासेक्टर पर दस लाग करोड रुप्य का अभूत्परव इन्वेस्टमेंट भारक के विकास को नई उर्जा और तेज गति देगा ये निवेश्ट युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर परदा करेगा एक बहुत बड़ी आबादी को आएके नए आउसर अप्लब्द कराएगा इस बजेट में इस अब बिंग बिजिनेस के साथ साथ हमारे उप्द्रोगों के लिए क्रेडिट सपोर्ट और रिफॉर्म्स के अभियान को आगे बढ़ाया गया है मसमीच के लिए दो लाग करोव रुप्य के अतिरित रर्ण की गारंटी की जवस्था की गई है अब प्रिजम्टिव टेस्ट की लीमिट बढ़ने से मसमीच को ग्रोव करने में मदद मिलेगी बड़ी कंपनिया द्वारा मसमीच को समय पर पेमेंट मिले इसके लिए नई व्यवस्था बनाई रही है साथियों बहुत तेजी से बदलते भारत में मद्यमवर्ग विकास हो या व्यवस्था हो साहस हो या संकल्प लेने का सामर्त हो जीवन के हर शेत्र में आज भारत का मद्यमवर्ग एक प्रमुग धारा बना हुआ है संब्रूत और विक्सित भारत के सपनों को पूरा करने के लिए मद्यमवर्ग एक बहुत बड़ी ताकत है जैसे भारत की युवा शक्ति ये भारत का विशे सामर्त है वैसे ही बढ़ता हुआ भारत का मद्यमवर्ग भी एक बहुत बड़ी शक्त है मद्यमबर को ससकता बनाने के लिए हमारी सरकार ने बीते वर्षों में अने को निर्णे लिए और Ease of Living को सुनिश्चित किया है हमने Tax Rate को कम किया है साथ ही Process को Simplified, Transparent और Fast किया है हमेशा मद्यमबर के साथ खड़ी रहने वाली हमारी सरकार ने मद्यमबर कोट टैक्स में बड़ी राहत दी है इस सर्वस पर्ची और विक्षित बारत के निर्वार को गती देने वाले बजेट के लिए मैं फिर एक बाद निर्मला जी और उनकी पुरी टीम को बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और देश वासियों को भी बहुत बधाई के साथ-साथ मैं आवान करता हूँ आईए अब नया बजेट आपके सामने है नए संकल को लेकर के चल पड़े 2047 में समुरुद्ध भारत समर्थ भारत हर प्रकार से संपन्द भारत हम बना के रहेंगे आईए इस यात्रा को हम आगे बढ़ाएं बहुत-बहुत धन्यवाद